हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ एकदम फटाफट बन जाए बिना प्याज लहसुन वाली रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जिसके लिए मैंने यहाँ पर सिर्फ डेढ़ चम्मच तेल लिया है, उसके अंदर आधा चम्मच राई, वन फोर्थ टीस्पून के जितना हमने जीरा लिया। ये सारी अच्छे से तड़का लग जाए उसके बाद हमने दो हरी मिर्च को लंबा कट करके लिया है, 10 से 12 कड़ी पत्ता ले लिया हमने। और यहाँ पर मैंने लिया है दो मीडियम साइज़ के आलू को लंबे लंबे चिप्स की तरह कट करके इसे हम थोड़ा सा सोते कर लेंगे। और ये बहुत ही फटाफट बन जाती है, आप इसे लंच या डिनर के लिए भी बना सकते हो। यहाँ पर और एक मेरा फेवरेट इंग्रेडिएंट्स आ जाएगा, वो है तिल। एक चम्मच तिल भी ले लेंगे। ये आलू के साथ ही है ना तिल अच्छे से रोस्ट हो जाएगा। यहाँ पर हमने लिया है 200 से 250 ग्राम के जितनी भिंडी को चिप्स की तरह ही लंबा लंबा कट करके, और इसे भी ये आलू के साथ सौते कर लेंगे। स्वाद अनुसार नमक ले लेंगे। ये मान लीजिए कुछ 10 मिनट के अंदर ही पूरी सब्जी बन जाती है। आधा चम्मच के जितना हल्दी पाउडर। अब सारी सामग्री को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे ढककर दो मिनट तक पकने देंगे। सिर्फ दो मिनट में आप देखोगे ना काफ़ी सॉफ्ट हो जाएगी ये भिंडी और हमारे आलू। ये देखिए बहुत ही बढ़िया। पूरी सब्जी बन जाने के बाद मैंने यहाँ पर आधा नींबू का रस निचोड़ दिया है, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हमने हरी मिर्च ली है, इसके लिए मैंने यहाँ पर लाल मिर्च नहीं ली है, आप चाहे तो वो भी ले सकते हो। तो यहाँ पर हमारे हरियाली आलू भिंडी तैयार है। आप इसे टिफ़िन बॉक्स में भी दे सकते हो। देखिए मैंने यहाँ पर टिफ़िन का भी एक डब्बा भर दिया है, क्योंकि बिना प्याज लहसुन वाली है तो गर्मियों के दिनों में ये ख़राब भी नहीं होती है। तो आपको ये रेसिपी अगर पसंद आई हो तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो मैं पारुल जल्दी से मिलूंगी और नए रेसिपी के साथ। रोज नई रेसिपी के लिए Parul Bhanushali की चैनल को फॉलो करते रहिए और अपने फीडबैक आप मुझे देते रहिए। आप मुझसे और भी कोई रेसिपी की जानकारी चाहते हो तो मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हो, ताकि आने वाले वीडियो में वो भी मैं आपके साथ शेयर करने की कोशिश करूँ। इससे पहले मैंने और भी भिंडी की सब्जी की रेसिपी शेयर कर दी है, आप वो भी देख सकते हो हमारे चैनल पर। तो आपके ही प्यार की वजह से मैं इतनी सारी अलग-अलग रेसिपीज़ मैं आपके साथ शेयर कर सकती हूँ। तो इसी तरह आपका प्यार मेरे साथ बनाए रखिए, कमेंट और लाइक करने में कोई भी कंजूसी ना करिए। अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। और देखिए इतनी लाजवाब रेसिपी और वो भी कम समय वाली, तो भाई ट्राई करना तो बनता ही बनता है ना। और जिनको भिंडी पसंद नहीं है वो भी ये सब्जी एक बार अगर चख लेंगे तो उनकी भी फेवरेट हो जाएगी भिंडी। वैसे तो भिंडी सभी को बेहद ही पसंद होती है, है कि नहीं?